नमस्कार, मैं आयूशी गोईल, आप सभी लोगों के साथ अपने कुछ विचार, सांज़ा करना चाहती हूँ, मैंने एक छोटी सी कविदा लिखने की कोशिश की है, उम्मीद करती हूँ आपको यह पसल आएगी मेरी डाहिरी का एक पंणा, कविता का शीर्षक है मन की आवाज मत पूछो में कौन हूँ, मत पूछो में क्यों मौन हूँ, यह दुनिया जो सामने है वो तो छलावा है, पहजान लो अगर तो मन में दुनिया, नहीं तो दुनिया में मन है मन ही शिव है, मन ही मानब, मन ही विश है, मन ही दानब कर लो निश्चे तो राह तक ले जाओं, जो ना कर पाओ तो कैसे पार लगाओं अभी यही था, अभी न जाने कहा है, यह तो मन है साहब, कभी बस में रहा है जिसने पाली मन पर विजए, उसने संसार जीत लिया, जिसने मानली मन से हार, उसका कभी हुआ है संसार मेरा मन जो कह रहा है, क्या वो कोई धोका है, जो अगर कभी गलत किया, क्या उसने मुझे रोका है मन की सुनू या मन को सुनाओं मन की सुनू या सुनाओं मन को रहता हूँ इसी कश्मकश में मन है मेरा या मैं मन का मिल जाएगा उत्तर जो कर लिया इसे बश्मे भागे मेरा मन मैं भागूं उसके साथ पीछे मुर कर जो देखा कुछ न आया हाथ मन मारूं या खुद मर जाओं खुद को कैसे मन से छुपाओं राम बसा लो मन में तुम मरियादा याद दिलाएंगे जो बसा लिया तुमने रावन को अहंकार से भड़ जाओगे केबल दुखके और नहीं कुछ पाओगे जो फिर भी रावन निकल ना पाए मन से उत्तर रखना साथ तुम्हारे जब अहंकार तोने राम पधारे हारकर मैंने मन से कहां तू ना लोटकर आना यहां मन तुमको करने होंगे बलिदान सुनलो यहां खोल कर कान भूल जाओ तुम जीवित हो भूल जाओ तुम जीवित हो मुझ तक ही तुम सीमित हो एहसास ना होने पाए किसी को कि तुम मेरे भीतर हो मत लगाना मुझे आवाज कभी सुनकर आवाज रुकना जाओं कभी अपसे तुम आजाद हो ना मेरे मन की आवाज हो पराई हो गए हो तुम जब से जित किये बैठे हो तब से ये तन अब नहीं तुम्हारा लो मान लिया मैं मन से हारा लो मान लिया मैं मन से हारा धन्यवाद